आपने कहावत सुनी होगी कि चार दिन की चार दिनी फिर अधेरी रात इसको चरितार्थ किया है जबलपुर नगर निगम के अधिकारियों ने उन्होंने जनता को चार घंटे की रौसनी दे कर उनकी किस्मत में फिर अधेरी रात छोड़ दी ये चार घंटे वो थे जब सियम सिवराद जबलपूर आये थे सिवराद सिंग की काफिले के रिए जबलपूर की अमखेरा रोड स्ट्रेट लाइट से रोशन कर दी गई लेकिन उनके जाने के बाद अधिकारियों ने स्ट्रेट लाइट से निकलवा दी अब महापौर मामले की जाच करवाने की बात कह रहे हैं जबलपूर का अमखेरा गोहलपूर रोड जो की निसनल हाइवे 30 से सहर को जोड़ता है 17 दिसंबर को सियम सिवराज सिंग चोहान कटनी में भाचपा की बैठक में सामिल होने के बाद इसी सड़क से जबलपूर आये थे बीते 3 साल से यहां रहने वाले लोग सड़क के नारे स्ट्रेट लाइट्स ना होने की सिकायते कर रहे थे सियम सिवराज के दोरे से पहले अचानक नगर निगम के अधिकारी हलकत में आये हाइवे से लगी 3 किलो मीटर की सड़क को नई नवेली स्ट्रेट लाइट्स से रोशन कर दिया रोशनी से सराबोर सड़क से जब सियम का काफिला गुजरा तो जनता ने खूब दुआए दी पर सियम के जाते ही नजारा बदल गया नगर निगम के अमले ने सड़क पर लगी स्ट्रेट लाइट्स निकालनी सुरू कर दी ऐसे में छेतर की जागरुक जनता ने विरोध जताया मोबाइल कैमरा ये चालू कर लाइट्स निकालने की वज़य पूछे इस पर निगम का अमला जवाब नहीं दे सका जहां विरोध था उतनी जगे छोड़ कर बांकी सड़क की स्ट्रेट लाइट्स निकाल कर ले गया अमखेरा इलाके में रहने वाले लोग इसे छलावा बता रहे हैं क्योंकि वो समझे कि स्ट्रेट लाइट्स लगाने की उनकी फरियाद कुछ समय के सियम के काफिले के मद्दे नजर पूरी की गई थी महापौर्ट नगर निगम के अधिकारियों के इस कारणामे से हैरान है महापौर्ट जगत बहादूर सिंग अन्नु ने मामली की जाच करवानी की बात कहते हुए इलाके में इस्थाई स्ट्रेट लाइट्स लगवानी की बात की है यह सच है कि जब भी विई आईपी मूवमेंट होती है तो प्रोटोकॉल के तहट काफिले की मार्ग पर प्रकास विवस्था की जाती है लेकिन जबलपूर की अमखेरा रोड पर स्ट्रेट लाइट्स लगा कर निकाल लिया जाना जनता को मुह चिढ़ाने से कम नहीं है यह मेरी जानकारी में नहीं है यह आप से मुझे पता लग रहा है कि मानी मुक पहंजरी जी के आने पर ऐसी लाइट लगाई गई और निकाली गई मैं इसकी जानकारी लूँगा अगर ऐसा है तो इस पर यहीं भी देखा जाएगा कि क्यों ऐसा किया गया